Hello everyone, how are you? Today we will solve class 5th English worksheet chapter 12 The Talkative Barber. आज हम क्लास 5th English की वर्कशीट सॉल्व करेंगे चैप्टर 12 टॉकेटिव बार्बर। तो चलिए वर्कशीट सॉल्व करते हैं। वर्कशीट सॉल्व करने से पहले बच्चों, अगर आपने the talkative barber story नहीं पढ़ी है तो चलिए एक बार स्टोरी पढ़ लेते हैं। आपकी सुविधा के लिए मैंने पेजेस लगा दिए हैं जिनकी सहायता से आप आसानी से स्टोरी पढ़ सकेंगे। स्टोरी पढ़ने के बाद चलिए अब वर्कशीट सॉल्व करते हैं। Question 1, complete the following sentences. वाक्यों को पूरा करें। इफ, सो, वाइल और अनलेस, टिल, ये कुछ वर्ड्स यहाँ पर दिए हुए हैं। हमें इन वर्ड्स को सही जगह भरकर सेंटेंसेस को कंप्लीट करना है। तो बच्चों, यहाँ पर सो जो दिया हुआ है वह रॉन्ग है। सो की जगह यहाँ हम एंड लिखेंगे। बाय मिस्टेक सो लिखा गया है तो आप यहाँ एंड लिख लीजिए। चलिए अब सेंटेंसेस को कंप्लीट करते हैं। First, dash I am cooking the food, you complete your work. तो यहाँ हम लिखेंगे while. While I am cooking the food, you complete your work. जब तक मैं खाना पकाता हूँ या पकाती हूँ, आप अपना काम पूरा करें। Second, do you like apple dash mango. तो यहाँ हम लिखेंगे और। Do you like apple और mango. Third, I have finished my reading dash writing work. तो यहाँ हम लिखेंगे and. I have finished my reading and writing work. मैं अपना रीडिंग एंड राइटिंग वर्क पूरा कर चुका हूँ। Fourth, dash we go by bus we will be late. तो यहाँ हम लिखेंगे if. If we go by bus we will be late. अगर हम बस से जाएंगे तो हम लेट हो जाएंगे। Fifth, you will not get good marks dash you study hard. तो यहाँ हम लिखेंगे अनलेस।
You will not get good marks unless you study hard. जब तक आप कड़ी मेहनत नहीं करोगे आपको अच्छे मार्क्स नहीं मिलेंगे। Sixth, I will wait here dash my friend comes. तो यहाँ पर हम लिखेंगे till. I will wait here till my friend comes. मैं अपने मित्र के आने तक यहाँ इंतज़ार करूँगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Question 2, in the story Talkative Barber, barber is called talkative because he talks a lot. Match the given meaning with the correct word. First, a person who chatters at length. ऐसा व्यक्ति जो लंबे समय तक बातें करता हो तो उसके लिए हम लिखेंगे talkative. Second, a person who cuts man's hair and shave beard as an occupation. ऐसा व्यक्ति जिसका व्यवसाय इंसानों के बाल और दाढ़ी काटना हो तो उसको हम कहते हैं barber. Third, lacking the power of hearing और हैविंग इम्पेयर्ड हियरिंग। तो यहाँ हम लिखेंगे डीफ। सुनने में कठिनाई या सुनने की शक्ति का ना होना, तो ऐसे व्यक्ति को डीफ कहते हैं। Fourth, unable to see because of injury, disease और अ कंजेनियल कंडीशन। तो यहाँ हम लिखेंगे ब्लाइंड। दुर्घटना, बीमारी या कंजेनियल कंडीशन के चलते देखने में असमर्थ, तो उसे हम ब्लाइंड कहते हैं। Fifth, having no teeth typically through old age. तो यहाँ हम लिखेंगे टूथलेस। ओल्ड एज में दांतों का ना होना तो उसे हम टूथलेस कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Question 3, there are many people in our lives who help us in many tasks like barber, teachers, etcetera. Below are a few helpers of our lives. Let us guess them one by one. नीचे दिए हुए चित्रों को पहचान कर चलिए उन्हें एक एक करके पहचानते हैं। First, I sell fruits and vegetables to you. मैं आपको फल एवं सब्जी बेचता हूँ। तो यहाँ हम लिखेंगे green grocer. Green grocer is a person who sells fruits and vegetables. Second, I drive taxi, bus, auto rickshaw to help you travel. तो यहाँ पर हम लिखेंगे driver. Third, I clean the roads, streets in your area. मैं आपके एरिया की सड़कें और गलियाँ साफ़ करता हूँ। क्या आप पहचान सकते हैं? राइट, स्वीपर, सफाई कर्मी। Fourth, I take care of your health. मैं आपकी सेहत का ध्यान रखता हूँ। Can you guess? Right, doctor.
Fifth, I keep your area safe and secure. Can you guess? Right, यहाँ हम लिखेंगे policeman. Sixth, I sell many things to you like bread, milk etcetera. मैं दूध, ब्रेड इत्यादि सेल करता हूँ। तो यहाँ हम लिखेंगे grocer. Grocer is a person who sell many things like bread, milk etcetera. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Question 4, read the story and fill in the blanks. Story को पढ़िए और खाली स्थान भरिए। First, dash was a great talker. Who was the great talker? Right, barber. Barber was a great talker. Second, Sultan called the barber to save his dash. Sultan ने बार्बर को किस लिए बुलाया था? Right, to save his head, अपने सिर के बाल मुंडवाने के लिए। Third, barber has dash number of brothers. तो यहाँ पर हम लिखेंगे 6। बार्बर के कितने भाई थे? 6। Fourth, barber invited dash to his house. Barber ने किसको इनवाइट किया हुआ था? राइट, यहाँ हम लिखेंगे फ्रेंड्स। बार्बर ने अपने दोस्तों को इनवाइट किया हुआ था। Fifth, barber lived in dash city. तो यहाँ हम लिखेंगे काशगर। बार्बर काशगर शहर में रहता था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Question 5, how to make tea. चाय कैसे बनाते हैं? तो यहाँ पर कुछ स्टेप्स लिखे हैं, चलिए पढ़ते हैं। First, put water in the vessel and let it boil. बर्तन में पानी डालिए और उबालिए। Second, then put sugar and tea leaves in the water. अब चीनी और चाय की पत्ती पानी में डालिए। Third, after the water gets boiled, pour milk into it. पानी उबलने के पश्चात उसमें दूध डालिए। Fourth, after boiling for few more minutes, serve the tea. कुछ देर उबलने के बाद चाय को सर्व करिए, तो आपकी चाय रेडी हो जाएगी। अब यहाँ लिखा है now describe any one of the following process. नीचे दी गई दो में से कोई एक प्रोसेस को आपको डिस्क्राइब करना है। फर्स्ट है how to make a salad और सेकंड है how to wash your hands. चलिए एक एक करके दोनों को हम डिस्क्राइब करते हैं। चलिए फर्स्ट हम लिखते हैं how to wash your hands. तो यहाँ हम कुछ स्टेप्स लिख रहे हैं। Steps for washing hands. First, wet your hands with water and apply soap. Second, rub it on your hands and between your fingers. Third, make sure to rub it on the back of your hand too.
Fourth, don't forget the back of your fingers and thumb. Fifth, remember to clean your finger nails as well. Sixth, scrub your hands and wrist for at least 20 seconds. Seventh, rinse with clean, preferably running water. 8. Dry your hands and wrist with a clean towel, paper towel or air dryer. चलिए इसको हिंदी में बता देते हैं। अपने हाथों को गीला कीजिए और साबुन लगाइए। अच्छे से हाथों के बीच में और उंगलियों के बीच में मलिए। अपने हाथ के पीछे वाले हिस्से को भी अच्छे से रगड़िए। फिर उंगलियों के पिछले हिस्से को भी अच्छे से रगड़िए। अंगूठे को भी अच्छे से रगड़ना है। अपने उंगली के नाखूनों को भी अच्छे से रगड़ना है। अपने हाथों को और कलाई को कम से कम 20 सेकंड तक रगड़ना है। अब पानी से और प्रेफरेबली रनिंग वाटर के नीचे अपने हाथ को धोना है। धोने के बाद अपने हाथों को टॉवल, पेपर टॉवल या हैंड ड्रायर से सुखाना है। तो इस प्रकार आपके हैंड वॉश हो जाएंगे प्रॉपरली। चलिए अब हम कुछ स्टेप्स ये भी कर लेते हैं, हाउ टू मेक सैलेड। तो इसके लिए हम लिखेंगे फर्स्ट इंग्रेडिएंट्स। तो इंग्रेडिएंट्स में हम लिखेंगे 1 cucumber, 1 carrot, 1 onion, 1 tomato, lemon juice, salt, chilli and mint. Second step में लिखेंगे wash the vegetables thoroughly under running water, wipe them dry. सब्जियों को अच्छे से पानी में धोना है। Third, peel and chop them to bite size pieces. अब उनको छीलना है और छोटे-छोटे टुकड़ों में चॉप कर लेना है। Fourth, add all the ingredients to a bowl and toss. सभी चीज़ों को एक बाउल में डालकर मिक्स कर लेना है और उसके बाद serve vegetable salad immediately with any meal. और उसके बाद इस वेजिटेबल सैलेड को हम किसी भी भोजन के साथ परोस सकते हैं, सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ आपके दोनों क्वेश्चंस हो गए हैं, how to wash your hands and how to make salad. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Question 6, the barber was talkative, who in your family and friends have the following characteristics. Barber बातूनी था। नीचे दी गई विशेषताएं आपके परिवार या दोस्तों में से किस किस की हैं। फर्स्ट, ब्रेव। तो ब्रेव होता है बहादुर, शक्तिशाली, बलवान। तो इसके लिए मैं लिखूँगा माय फादर, मेरे फादर जो हैं वो बहुत ब्रेव हैं। सेकंड, नॉटी। तो नॉटी होता है शरारती, नटखट। तो यहाँ मैं लिखूँगा my younger brother, my younger brother very naughty. Third, strong.
तो स्ट्रॉन्ग के लिए मैं लिखूँगा माय मदर, मेरी मदर बहुत स्ट्रॉन्ग है। तबीयत ख़राब होने के बाद भी वो पूरी फैमिली का ध्यान रखती हैं। फोर्थ हेल्पफुल, तो हेल्पफुल में मैं लिखूँगा माय फ्रेंड्स, मेरे फ्रेंड्स जो हैं बहुत हेल्पफुल हैं। और फिफ्थ पोलाइट, तो पोलाइट में मैं लिखूँगा माय यंगर सिस्टर, मेरी यंगर सिस्टर जो है बहुत पोलाइट है। तो बच्चों ये वर्कशीट यहाँ कंप्लीट होती है। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोज़ को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel KNOWLEDGE KINGDOM। Thank you.